कालांतर में यहूदिया प्रदेश के जंगल में बब्तिस्मा देने वाला योहन आकर ये प्रचार करने लगे मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग राज्य पास आ गया है ये वही हैं जिनके विशे में भविश्य द्वक्ता या शाया ने अपने अभिलेख में इस प्रकार संकेत दिया है वो आवाज जो जंगल में पुकार पुकार कर कह रही है प्रभू का रास्ता सम्तल सीधा करो उनका मार्ग सरल बनाओ बब्तिस्मा देने वाले योहन उट के बालों से बने हुए वस्त्र तथा चमडे का पटुका पहनते थे और उनका भोजन था टिड्डियां तथा वनमधु येरुशालिम नगर, सारे यहुदिया प्रदेश और यर्दन नदी के नजदी की क्षेत्र से बड़ी संख्या में लोग उनके पास आने लगे पाप को मानने के बाद योहन उन्हें यर्दन नदी में बब्तिस्मा दिया करते थे जब योहन ने देखा कि अनेक फरीसी और सदू की बब्तिस्मा लेने आ रहें उन्होंने उनकी उल्हाना करते हुए कहा विशेले सापों की संतान, समी पा रहे क्रोज से भागने की चेतावनी तुम्हें किसने दे दी अपने स्वभाव द्वारा अपने पश्चाताव की पुष्टी करो स्वयम को ये कहते हुए धीरेज मत दो, हम तो अबराहम के वन्शज है मैं तुम्हें सूचित करना चाहता हूँ कि परमेश्वर अबराहम के लिए इन पत्थरों से भी संतान उत्पन कर सकते हैं कुलाडी पहले ही व्रिक्षों की जड़ पर रखी हुई है हर एक पेड जो तंफल नहीं फलता, काटा जाता और आग में जोप दिया जाता है मैं तो तुम्हें पश्चाताब के लिए पानी से बब्तिस्मा दे रहाँ किन्तु वो जो मेरे बाद आ रहे हैं, मुझसे अधिक सामर्थी है मैं तो इस योग्य भी नहीं कि उनकी जूपियां उठाऊं वो तुम्हें पवित्रात्मा और आग में बब्तिस्मा देंगे सूप उनके हाथ में है वो अपने खलिहान को अच्छी तरह साफ करेंगे केहूं को भंडार में खटा करेंगे और भूसी को कभी न बुजने वाली आग में भस्म कर देंगे येशू गली प्रदेश से यर्दन नदी पर योहन के पास आए कि उनके द्वारा बब्तिस्मा लें किन्तु योहन ने इसका इंकार करते हुए कहा आवशक तो ये है कि मैं आपसे बब्तिस्मा लूम यहां तो आप मुझसे बब्तिस्मा लेने आए हैं मसी येशू ने इसके उत्तर में कहा इस समय तो यही होने दो हम दोनों के लिए परमेश्वर द्वारा निर्धारित धार्मिक्ता इसी रीती से पूरी करना सही है। इस पर योहन सहमत हो गए। बगतिस्मा के बाद जैसे ही मसी येश्व जल में से बाहर आये। उनके लिए स्वर्ग खोल दिया गया। और योहन ने परमेश्वर के आत्मा को कबूतर के समान उतरते हुए। तथा येश्व पर ठहरते देखा। उसी समय स्वर्ग से ये शब्द सुना गया। ये मेरा पुत्र है, मेरा बरम प्रियर जिसमें मैं पूरी तरहां प्रसन्न हूँ।